आज सपोर्ट तेजप्रता प्यादो जितने भी वीवर्ज इसको देखने का काम कर रहा हैं। काफी लंबा समय आपका और मेरा। मैं आज फिर आपके सामने मैं लाइव पे आ गया हूं। और जितने भी वीवर्ज हैं जो अभी सामने में लगतार दीनिया पे बने रहते हैं। मैं तेजप्रता प्यादो आज सपोर्ट कीजप्रता प्यादो की तरफ से घढ़ सराविन अभीन फ्यार और स्रह्तमें करणे का काम करता हूं। आप देख रहे हैं लगतार हमारा कारिकरम शुरू हो चुका है बिहार के हालात करें किस तरीके से पूरे बिहार में जो महौल क्रियेट किया जा रहा है इस सरकार के द्वारा यह जो सरकार जो पिछले एतने सालों से जो काम कर रही है बिहार में और जो अभी-अभी कि जो ख़वर मिला कि जो टीन राज में जो चुना हुआ उसमें किस तरीके से कॉंग्रेस ने और राहूल गांधी जी के नेतुत्क में किस तरीके से जीतने का काम हुआ दुनों के ऊपर जिस तरीके से भगवान का आशिरवाद रहता है भगतों पर उसी तरीके से मेरे पिता का आशिरवाद लेकर के मैं इस राजनीत में मैं फिर से कदम रखा हूं और हम कारिकरम लगा रहे हैं लगतार हमारा कारिकरम लड़कों से मिलना जुलना उनकी समस्याओं को निदान करना समस्याओं को सुनना लगतार हम बने हुए हैं और कुछ चंद मीडिया के लोग हैं जो हमको बंदाम करने पर लगे हुए हैं वो RSS भाजपा मीडिया वाले लोग मैं उनको चितावनी देना चाहता हूँ कि इस तरीके का हबडंडा ना अपना है क्योंकि हमारा जो जनता दरवार जो हम लगाने जा रहे हैं उस पे भी कॉमेंट वाजी किया कि दोनों भाई में दरार हो रहा है एक नेता एक प्रतिनीधी होने के माध्यम से मैं ये जनता दरवार लगाने जा रहा हूँ और इस पे आप लोग की फट रही है तो पूरे तरीके से फटे हमको और जलने वालों को और जलाने का काम करना है हमको आप लोग के बहकावे में नहीं आना है हमें जनता को देखना है क्या अभी मीडिया वाल रोज बलतकार रोज का ये टांड़ो जो मच रहा है वो चीज नहीं दिख रहा है निर्जोस लोगों के उपर लाटी चार्ज होता है लड़कों को पिटवाया जाता है छात्रों को पिटवाया जाता है नौजवानों को पिटवाया जा रहा है मैलाओं को पूरा बिहार में फैलावा है और यहां तक कि नितीश कुमार जी या अब देख लिए जो सरकार है यह बोलती कि बिहार में सराब बंद है बिहार में सराब कहां बंद है चाहरो तरब होम डिलेवरी हो रहा है यहां तक कि परसासन के द्वारा सराब का बितरन हो रहा है लोग स आप लोग लोग आप लोग हैं जितने लोग देखते हैं इसको यह हमारा कार्करम जहां जहां पूरे भिहार में लगता है तो आप देखें कि पूरे भिहार में किस तरीके से दमगडोल की इस्तिती बनी हुई है किस तरीके से बोलते हैं कि सुसासन है, सुसासन के पीछे क्या चाहरा है, सुसासन के पीछे लूट है, हत्या है, बलतकार है, अपहरन है, धांदली है, फिर से घोटाला पर घोटाला हो रहा है, लेकिन इस पर कहीं न कहीं सरकार पूरी तरीके से फेलिवर है, सुसासन का सरकार सुसासन का समराज ये बोलने से नहीं होगा ये लोगों को दिखना चाहिए लोगों के बीच में दिखना चाहिए ये चीज लेकिन चारोत रफ अब देख लिजे हर एक जगा से इस बार इनका इनका पूरा पत्ता साफ होने जा रहा है पूरे तरीके से इनका पत्ता साफ हो जागा ये कहीं के नहीं रहेंगे ना घाट के रहेंगे ना घर के रहेंगे चारोत रफ से इनका पत्ता साफ हो रहा है